तो दोस्तों आज हम जानेंगे किस तरीके से हम CPU को इंस्टॉल करते हैं CPU को मदरबॉर्ड में किस तरीके से लगाते हैं और CPU को जो हम किलीन किस तरीके से करते हैं तो इस पार्ट में आपको step by step हर एक चीज जो है मैं इसमें बताऊंगा आपको सब्सक्राइब आश्याइब करते हैं तो आपको देते हैं एक कमांड CPU में ही जाता है और CPU इनलाइसिस करके प्रोसेसिंग करे ओपूर्ड देता है तो CPU में जो हम डार्ट से टच भी नहीं कर सकते हैं तो हमें CPU किस तरीके से हम ओपन करते हैं और किस तरीके से इंस्टॉल करते हैं वो मैं step by step इस वीडियो में बताऊंगा अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें साथ में बेल आइकन भी दवाया और ज़्यादा ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें तो दोस्तों यह पार्ट नंबर फिरी है अगर आप पार्ट नंबर वन और पार्ट नंबर टू नहीं देखे हैं तो प्लीज आप इ इसा होता है कि दो से पांच मिनट चलता है बंद हो जाता है तो ऐसे सब सिचुएशन में जो है बिसिकली केमपूटर में जो है मदर बोट पर या सीप्यू पर डस्ट जादा हो जाने के बज़ए से वह हीट होने लग जाता है तो आपको यह वीडियो बहुत ही काम आने वा पर लाओं तो इस बीडियो को अंध तक बने रहें तो चलिए शुरू करते हैं किस तरीके से ड़ाते हैं और ओपन करते हैं मेरे पास चैव आ गया है अब यह सकते हैं ठीक है अब इससे कैसे करना करना मैंने पार्ट नमबर टू में बता रखा है मैं इसको लेडिको रखा ह यह देखिए मैं स्वाटाता हूँ यह देखिए cpu उडडेडी जो है मैं ओपन कर रखा हूँ ठीक है मैं इसमें आपको बताओंगा किस तरिके से हमें cpu ओपन करते हैं किस तरीके से लगाते हैं ठीक है तो यह जो है देखिए खुला हुआ है open है ठीक है ओ भाई बहुत सब्स आपको बिच बिच होने लग जाएंग लग जा। इसके लिए आपको इसको क्लीन करने के लिए एक आता है वेक्यn ठीक है वह उन्हाइग है तो आपके इस ऐढ़ी से आप ब्लोर होना बहुत जुरूरी है यह फिर composers कर सकते हैं यह से किलीन हो जाता है यह बैसे और से닝 कर सकते हैं इसे करेंगे यह टिकन करेंगे इस तरीके से पुस्ट करेंगे इसे बीधनाइर इसकी घुमा एंगे- इसे थे और safe आओ धी देल्स通06 और जो है आसानी से उठा लेंगे इसके बाद इसको भी तरीके से इसमें आता ता है ठीक है तो हम इसे पुश करेंगे उठा लिया इसको अब इसको जो है इदर से करेंगे यह करेंगे उसके बाद इसको भी हम इस तरीके से उठा लेंगे ठीक है और यह आसान से जो आसानी से उपर उड़ जाता है देखिए यह यह ओपन हो गिया ठीक है तो यह बेसिकली जो है यह जो है प्रोसेसर ऊपर यह सेट हुआ होता है जो हम कभी इसे ओपन करेंगे आप देख सकते हैं अगर यहां पर थर्मल पेस्ट नहीं है यह ज्यादा हुट होता है ठीक है तो आप आपको लगाना यह लगाना बहुत ही कमपलसरी है क्योंकि अगर आप यह नहीं लगाते हैं तो यह बिसिकली क्या है CPU में और इसके दर्मियान में इस्पेस होता है उसको खतम करता है ठीक है अगर थोड़ी बहुत भी एस्पेस ला जाएगी तो फिर वो जो है दिक्कते आती है फिर वो जो है CPU आपको प्रोसेसर जो है सई से काम नहीं करेगा तो हमें जो है thermal paste लगाना बहुत ही जरूरी है जो है बिसिकली CPU पे जो है सहीत है से यह पीट नहीं बैठेगा जब नहीं बैठेगा तो CPU और इसके फैं के धर्मियान में जब इस पेस आजाएगा तो फिर दिक्कते होगा तो हमें जो है ये लॉग लुग जो है बिलकूल ही सही से सदीके से लगाना होता है जब भी आप फिन प्रोपर तरीके से इसमें तो यह फित करना चाहिए तो यह जो खिते गा चार होल है यह देंखते हैं यह चार होल में जो है अच्छे से फिट करना होता है अब यह प्रोसेसर को जो हम पहले डस्टिंग कर लेंगे और इसको डस्टिंग करते पहले ओपन नहीं करेंगे ओपन करने से पहले इसे जो हमें अच्छे तरीके से जो है इसे हमें क्लीनिंग करना पड़ेगा अगर आप इसे खोल के तब आप जो एसे ओर करी नहीं सकते क्योंकि इसमें थोरी बहुत भी एक भी डश चला गया तो आप जो है यह आपका प्रोसेसर काम नहीं करेंगा तो पहले जो हम उपर से जो है अच्छे तरीके से जो है क्लिन करेंगे उसके बाद यह यह देख सकते हैं यहां सम प्रोसेसर निकल आता है तो दोस्तों यह बिल्कुली है मतलब एक आसान है सब्सक्राइब इस तरीके से पकरके जो है ऐसे उठा सकते हैं तो यह जो है कोई मतलब यह नहीं है आप जो है आसानी से जो है कोई भी आदमी जो एक बार देख लेगा इस वीडियो को तो देखके आप इस तरीके से पकरके हमें उठाना है और कभी जो है आप ऐसे उपन हास से उसे नहीं उठाना है गलप सपन के आपको यह प्रोसेसर बिसिकली उठाना है दोस्तों यह वीडियो कैसा लग रहा है आपको अगर सही लग रहा है तो प्लिज इस चैनल को सब्सक्राइब कर चाहिए वीडियो को लाइक कर दें और ज्याद आपने दोस्तों में शेयर कर दें दोस्तों यह थोज़ान और ट्रांजिशन का बना हुआ होता है बिसिकली यह पिनलेस प्रोसेसर है यह अगर प्रोसेसर में नहीं है तो आप देंगे मदर बोर्ड में जो है उसमें प्रोसेसर में नहीं है, यह जो एक उसको कहले, यह बिना गलाप के जो आप बना गलाप्स की यह देख सकते हैं यह-पिन वाले प्रोसेसर है, ठीक है तो आप जब भी बहुत ही तरीके से और ऊपर से घॉलाव स्पंगार यह जो है इसे अप डीस टौछ कर नहीं कर सकते थिच कर अप खुले से एसे नहीं नहीं करना है तो भूल से भी कम अपने करें यह तो आपका processor यहां करना बंध़ कर देगा और हो सकता processor खराब भी हो सकता है ठीक है दोस्तों मैंने भी गूगल से पढ़ाए ठीक है तो इस चीच को नहीं फ्रूसेसर क्या ώव आफन करें तो उसकी का दिहान लगना होता है कि basically हम फिर से आपको दिखाते हैं basically किस तरीके से हम जो है लगाता है यह नौच देख रहे हैं इसी तरीके नौच जो है रेम में होता था तो रेम में भी होता है तो हमें यह नौच को देखके ही इसी तरीके से जो है इसको हमें लगाना होता दोस्तों हम प्रोसेसर तब क्लीन करते हैं जब हमने को भी क्लीन कर लिया मेदर बोर्ड को भी क्लीन कर लिया और बिल्कुल डिस्पेल नहीं आ रहा है तब जाके जो हमें प्रोसेसर क्लीन करना होता है अगर प्रोसेसर क्लीन करने के बाद भी अगर आपका डिस्पेल नहीं आ तो हम जो है आपको किस तरीके से हमें यह फैन लगाते हैं तो चलिए वो जो है मैं आपको दिखाता हूं फैन भी लगाने के लिए ठीक है दोस्तों अब हम इसको जो है सही से फिट करके एक दिखाते हैं और यह मतर बोट खुलना बहुत ही आसान है यह चार स्कूब होता है आप आसानी से खोल सकते हैं तो यह जो है इस तरीके समय को पताता हूं तो यह मुझे अच्छे से लगाना होता है इसलिए मधर बोट को ओपन कर लिए हूं क्यूंकि आप जब फर्स टैम लगेगा नहीं तो फिर दिक्कते आ जाएगी तो हमें जो है इसे देखके अच्छे से जो है मतलब सब्सक्राइब उसमें लगाना बहुत ही आसान हो जाता है तो चलिए मैं इसको दिखाता हूं किस तरीके से जो हम फिट करते हैं तो यह आप देख सकते हैं इस पॉइंट को हम पहले यहां अंदर में इस तरीके से हम इसको इंसर्ट करेंगे और जैसे यह पॉइंट है यह जो है आसानी से यह टूटना ने चाहिए क्योंकि हमें यह देखना होता है कि अगर यह तूट गया तो भी दिखे हैं हम यह दर पूसके यह बाहर आ गया यह अच्छे से जो है लग गया इसी तरीके से दूसरा भी जो हम इस तरीके से पूस करेंगे इसको भी मैं लगा दिया और यह देखें तीसरा भी जो हम साई से इसको फिट करेंगे ठीक है तो यह जो है यह जो है इस तरीके से जो है लग करेंगे यह कर दिया और इस तरीके से लग गया है और फो कर दिया थिक और छो है एक निडिल होता बोग जो है इसमें लोकर होता है लोकर आके लग गया है अब यह फिक्स हो गया आप इसको कितनों भी इस तरीके करेंगे यह देखें तो दोस्तों यह रहा आपका आपको पूरा दिखा दिया है किस तरीके से जो हम सीपियो फिट और ओपन करते हैं ठीक है दोस्तों यह वीडियो कैसा लगा आपको पंडब कर सकते हैं अगर अब इस चैनल को सबसक्राइब करें साथ में बैल आइकन भी दवाएं और जड़ा ज़द आपने दोस्तों में शि हमें रैम अपने घर पे अपने सिस्टम से ओपन करना है किस तरीके से फिर रैम को जो है लगाना है और किस तरीके से उसे डस्टिंग करना है थैंक यू फर वाचिंग जै हिंद